हेलो बच्चों, सभी लोगों को बहुत बहुत नमस्कार। <clears throat> क्या मेरी आवाज आ रही है? क्या मैं दिखाई दे रहा हूं? सभी लोगों को 88% नमस्कार। <laughs> सभी लोगों को 88% नमस्कार। नमस्कार नमस्कार। सभी लोगों को 88% नमस्कार। <laughs> 88% क्यों? 12% जीएसटी काट लिया भाई। <laughs> चलो भाई स्टार्ट करते हैं पॉलीमर चैप्टर, ठीक है। <laughs> पॉलीमर चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं अपन, इधर आओ। <laughs> तो पॉली टुडेज गोल तो जानते हैं आप, पॉलीमर है ना। तो पॉलीमर क्या होते हैं पहले ये समझ लो, है ना। पॉलीमर क्या होते हैं पहले ये समझ लो। तो पॉलीमर कैसे बनते हैं? मोनोमर यूनिट्स, ठीक है, इनके एडिशन से या फिर कंडेंसेशन से, है ना, पॉलीमर का फॉर्मेशन होता है। ध्यान से देखिएगा सभी लोग। <clears throat> तो इससे पॉलीमर बनता है। तो POLYMERS को हम मैक्रोमोलिक्यूल्स भी बोलते हैं, हायर मॉलिक्यूलर मास के होते हैं ये, है ना। मैक्रोमोलिक्यूल्स मतलब हायर मॉलिक्यूलर मास। तो हायर मॉलिक्यूलर मास सर कितना, लगभग ऐसा बोलते हैं टेन की पावर थ्री से टेन की पावर सेवन यू, ठीक है। तो हायर मॉलिक्यूलर मास के होते हैं ये। तो मोनोमर के कॉम्बिनेशन से या कंडेंसेशन से क्या बनता है? पॉलीमर बनते हैं, ठीक है। चलो भाई फटाफट से नोट करना हो तो लिख लो जल्दी से, या स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलें आगे बढ़े। वेरी नाइस, क्लियर है एकदम। अपन क्लासीफाई कर लेते हैं। वेरी गुड, बस बस हो गया, अरे बस हो गया, बड़ा सिंपल सा चैप्टर है। <clears throat> आ जाओ जरा, क्लासिफिकेशन की बात करेंगे तो बेस्ड ऑन सोर्स, सोर्स के हिसाब से क्लासीफाई कर रहे हैं सबसे पहले, ठीक है। बेस्ड ऑन सोर्स, ध्यान से देखना जरा पहला क्लासिफिकेशन, ठीक है। बेस्ड ऑन सोर्स के हिसाब से देखेंगे तो क्या-क्या होते हैं, बहुत ध्यान से थोड़ा सा रीडिंग करनी पड़ेगी इसमें। नेचुरल पॉलीमर, नेचुरल पॉलीमर क्या होते हैं? Found in plants and animals, इसमें जो मिलते हैं उनको क्या बोलते हैं? नेचुरल पॉलीमर बोलते हैं, है ना। अब इसमें दो कैटेगरी होती हैं, बायोडिग्रेडेबल और नॉन बायोडिग्रेडेबल। बायोडिग्रेडेबल में कौन से होते हैं? स्टार्च, प्रोटीन, ये सब आप जानते हो ना। Starch is the polymer of alpha glucose, ठीक है। और प्रोटीन क्या होता है? प्रोटीन होता है अल्फा अमीनो एसिड का, पढ़ा चुका हूं मैं आपको, है ना। सेल्यूलोज ये भी आप जानते हो, ग्लाइकोजन ये भी जानते हो, है ना। नॉन बायोडिग्रेडेबल में क्या है? रबर है, रेजिन्स वगैरह हो गए ये सब।
ठीक है। सेमी सिंथेटिक में क्या होते हैं? सेमी सिंथेटिक पॉलीमर कैसे होते हैं? ऐसे पॉलीमर जिसको आप क्या कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो, ठीक है। जैसे सेल्यूलोज है, ठीक है, सेल्यूलोज के डेरिवेटिव, सेल्यूलोज जो होता है वो नेचुरल होता है, लेकिन सेल्यूलोज डेरिवेटिव क्या होते हैं? Semi synthetic. आप इसमें मॉडिफिकेशन कर दो, असाइलेशन करवा दो तो एसीटेट बन जाएगा, है ना, और नाइट्रेट ग्रुप लगा दो तो सेल्यूलोज नाइट्रेट बन जाएगा। सेल्यूलोज एसीटेट का नाम है रेयॉन, ठीक है। जितना पढ़ाऊँगा पॉलीमर उतना ही पढ़ के जाना एग्जाम में, इसी में से सवाल आएगा। सेमी सिंथेटिक में क्या हो गया? वल्कनाइज रबर, ये हम लास्ट में पढ़ेंगे, वल्कनाइजेशन ऑफ रबर, है ना। नेचुरल रबर की प्रॉपर्टीज को इंप्रूव करने के लिए वल्कनाइजेशन करते हैं। कैसे करते हैं वो बाद में, अभी हम सिर्फ क्लासीफाई कर रहे हैं, ये सारे के सारे अभी हम पढ़ने वाले हैं ना। सिंथेटिक पॉलीमर की बात करें तो ये मैनमेड पॉलीमर होते हैं, ठीक है, जैसे पॉलीथीन हो गया, प्लास्टिक भी बोलते हैं इसको, ना, ब्यूना एस हो गया, नाइलॉन डबल सिक्स हो गया, ये सब हम बनाएँगे अभी थोड़ी देर बाद, है ना। तो एक बार आप इसमें रीडिंग कर लीजिए, फिर हम आगे चलते हैं। अभी बस क्लासीफाई कर रहे हैं, सिंपल क्लासिफिकेशन, फिर एक एक पॉलीमर की स्टडी भी करेंगे कि क्या मोनोमर होता है, क्या पॉलीमर होता है, है ना। Most of the question monomer polymer के पूछे गए हैं एग्जाम में, है ना, ठीक है। आगे बढ़े, क्लियर है? चलें क्या? पढ़ लिया? वेरी गुड, क्या बात है। <clears throat> चलो भाई, ये हो गया पहला क्लासिफिकेशन। दूसरा क्लासिफिकेशन है बेस्ड ऑन स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर के बेसिस पर क्लासिफाई कर सकते हो, जैसे लीनियर पॉलीमर, इसमें क्या होगा, इसमें बहुत सारी मोनोमेरिक यूनिट लीनियरली अरेंज होंगी, इस तरीके से इसको दिखाया जाता है, ऐसे बहुत सारी यूनिट लीनियरली अरेंज है। जैसे हाई डेंसिटी पॉलीथीन हो गया, एचडीपी, इसको भी हम बनाएँगे लास्ट में, है ना। पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी बोलते हैं इसको। ये सब क्या होते हैं, लीनियर पॉलीमर होते हैं, है ना। ब्रांच पॉलीमर क्या होते हैं, जैसे लीनियर चेन चल रही है तो इसमें आप ब्रांच निकाल दो, इस तरीके से दिखाते हैं अपन, है ना। इसमें आप ब्रांच निकाल दो इस तरीके से, लेकिन दो लीनियर चेन को जोड़ना मत, अगर उसको जोड़ दोगे तो, तो क्रॉस लिंकिंग हो जाएगी, है ना, तो वो क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर में आ जाएगा। ब्रांच पॉलीमर जैसे लो डेंसिटी पॉलीथीन वगैरह हो गई ये सब। क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर की बात करें, जिसको हम नेटवर्क पॉलीमर भी बोलते हैं, जैसे बेकेलाइट, मेलामाइन, यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड, ये सब बनाएँगे अभी। और इसको हम कैसे दिखाते हैं, इस तरीके से दिखाते हैं कि जो लीनियर चेन है ना वो क्रॉस लिंक्ड है, मतलब एक दूसरे से जुड़ी हुई है, ठीक है। जैसे एक और बना दूँ यहां पर इस तरीके से, तो ये क्रॉस लिंक्ड होती हैं, एक दूसरे से जुड़ी होती हैं। तो लीनियर चेन में ब्रांच निकाल दो तो ब्रांच हो जाएगी, और अगर उन लीनियर चेन को ज्वाइन करा दो तो क्रॉस लिंक हो जाएगी, है ना, ऐसा होता है। क्लियर है? आगे बढ़े।
स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हैं, ठीक है, वेरी गुड। <laughs> एक कह रहा सर आपकी आवाज नहीं आ रही, तो बेटा मन की आवाज सुनो, मन की आवाज सबसे बेहतरीन आवाज होती है, है ना। मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन देख लेते हैं, ठीक है। तीसरा क्लासिफिकेशन मोड ऑफ पॉलीमराइजेशन, जैसे एडिशन पॉलीमर होते हैं, इनको चेन ग्रोथ बोलते हैं, ठीक है। एडिशन को क्या बोलते हैं? चेन ग्रोथ बोलते हैं, ध्यान रखना, है ना। इसमें क्या होते हैं? होमोपॉलीमर होते हैं। होमोपॉलीमर क्या होता है? सेम मॉलिक्यूल्स का पॉलीमराइजेशन हो जाए, पॉलीमराइजेशन ऑफ सेम मॉलिक्यूल्स। अगर सेम मॉलिक्यूल का पॉलीमराइजेशन तो उसको क्या बोलेंगे? होमोमॉलिक्यूल्स वाले क्या होंगे? होमोपॉलीमर, सेम मॉलिक्यूल्स का, ठीक है। अगर मैं कोपॉलीमर की बात करूँ तो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स का होगा यहाँ पर, जैसे ब्यूना एस, ब्यूना एन वगैरह। इसको अभी हम बनाएँगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि ब्यूना एस में होता है वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरिन, और ब्यूना एन में होता है वन थ्री ब्यूटाडाइन और विनाइल, विनाइल साइनाइड, ठीक है, अक्राइलोनाइट्राइल जिसको अपन बोलते हैं, ठीक है। तो C H two C N का वन थ्री ब्यूटाडाइन के साथ करा दोगे तो ब्यूना एन हो जाएगा। ये अभी हम सब करेंगे, है ना। होमोपॉलीमर में जैसे पॉलीथीन हो गया, पॉलीस्टाइरीन हो गया, पॉलीविनाइल क्लोराइड हो गया, पॉलीअक्राइलोनाइट्राइल हो गया, ये सब पढ़ना है अपने को। इनको पेन बोलते हैं, ऑर्लॉन बोलते हैं, एक्रिलिन बोलते हैं इसको, है ना। टेफ्लॉन हो गया, नेचुरल रबर हो गया जिसको पॉलीसिस आइसोप्रीन बोलते हैं, है ना। सिंथेटिक रबर हो गई जिसको नियोप्रीन बोलते हैं। ये सारे के सारे अभी हम स्टडी करने वाले हैं, है ना। अभी सिर्फ क्लासीफाई कर रहे हैं। क्लियर है एकदम? फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिए। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ बेटा? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। कंडेंसेशन को बोलते हैं बेटा स्टेप ग्रोथ। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन क्या होता है? Step growth. कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में क्या होता है? बाई फंक्शनल या ट्राई फंक्शनल ग्रुप जो होते हैं ना, उसका कंडेंसेशन हो जाता है, स्मॉल मॉलिक्यूल्स निकल जाते हैं, जैसे एचसीएल, अमोनिया, वाटर वगैरह ये सब, है ना। तो इसमें भी दो होते हैं, होमोपॉलीमर मतलब एक ही मॉलिक्यूल का कंडेंसेशन हो जाए, जैसे नाइलॉन सिक्स कैप्रोलैक्टम से बनता है ये, है ना। ये कहाँ से बनता है? कैप्रोलैक्टम से। और इसमें कोपॉलीमर हो, देखो होमो का मतलब सेम मॉलिक्यूल, को का मतलब दो डिफरेंट मॉलिक्यूल, बस ये समझ लो। अब जैसे नाइलॉन सिक्स सिक्स हो गया, टेरिलीन जिसको डेक्रॉन बोलते हैं, ग्लिप्टल हो गया, बैकेलाइट हो गया, मेलामाइन हो गया, है ना, मेलामाइन फॉर्मेल्डिहाइड, बैकेलाइट वाला फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड होता है, अभी हम पढ़ने वाले हैं ना। तो अभी सिर्फ क्लासीफाई कर रहे हैं क्या क्या होता है ना, ठीक। तो अपने एडिशन पॉलीमर में दो, होमो को, होमो और को, और कंडेंसेशन में भी दो, होमो और को। एडिशन को स्टेप ग्रोथ, कंडेंसेशन को क्या बोलते हैं अपन, सॉरी कंडेंसेशन को स्टेप ग्रोथ और एडिशन को क्या बोलते हैं बताओ जरा। हाँ स्क्रीनशॉट ले लिया, बहुत बढ़िया। चेन ग्रोथ, हाँ बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, ठीक है ठीक है, चलें आगे बढ़े।
<laughs> एक करा हमें शादी में बुलाओगे क्या? नहीं बुलाएँगे भाई। <laughs> चलें आगे बढ़े। यस सर, क्लियर, क्लियर है, क्लियर है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो ये कहानी हो गई इसकी। अब चौथा क्लासिफिकेशन है based on intermolecular forces, bonding के हिसाब से, है ना। बॉन्डिंग के हिसाब से देखेंगे तो इलास्टोमर में बहुत वीक फोर्स होते हैं, ठीक है। इलास्टोमर में बेटा बहुत वीक फोर्स होते हैं, जैसे नेचुरल रबर हो गया आपका, वल्कनाइज रबर हो गया। नेचुरल रबर में ही मॉडिफिकेशन करते हैं तो वल्कनाइज बनता है, ठीक है। ब्यूना एन हो गया, ब्यूना एस हो गया, नियोप्रिन जिसको सिंथेटिक रबर भी बोलते हैं। तो ये सारे इलास्टोमर बहुत वीक फोर्स होते हैं, है ना। फाइबर्स में हो गए पॉलीअमाइड्स, है ना, नायलॉन वगैरह, पॉलिएस्टर, ये सब टेरिलीन, डेक्रॉन हो गया ना, ग्लिप्टल वगैरह, ये सब आएँगे अभी, है ना, थोड़ी देर से इनको बनाएँगे सबको। थर्मोप्लास्टिक क्या होते हैं? पॉलीस्टाइरीन हो गया, पीवीसी हो गया, पॉलीथीन हो गया, ये सब। थर्मोसेटिंग क्या होते हैं? बैकेलाइट हो गया, मेलामाइन, फॉर्मेल्डिहाइड, यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड, ये सब रेजिन्स, है ना। तो ये सब थर्मोसेटिंग होते हैं। एक बार रीड करने की देरी है बस। और फोर्सेस की बात करें तो थर्मोसेटिंग में सबसे स्ट्रॉन्ग फोर्स होते हैं ना। फिर फाइबर्स में होते हैं, इसमें यूजुअली हाइड्रोजन बॉन्डिंग बोलते हैं अपन, है ना। फिर थर्मोप्लास्टिक और लास्ट में इलास्टोमर वीक वांडरवाल फोर्सेस बोल सकते हो, ठीक है। तो फोर्सेस आप लिख लो फोर टू थ्री वन, ये सब हम अभी बनाने वाले हैं, है ना, ये सब अभी हम बनाने वाले हैं। क्लियर? चलो भाई बहुत बढ़िया। स्क्रीनशॉट लेना चाहते थे आप, ले लो जरा स्क्रीनशॉट। <laughs> कह रहे हैं सर रिसेप्शन में बुला लेना, नहीं बुलाएँगे भाई। आगे बढ़े। अब देखो मैकेनिज्म ऑफ पॉलीमराइजेशन हम देख रहे हैं, है ना, किस तरीके से पॉलीमराइजेशन होता है ये थोड़ा सा समझने वाला, ध्यान से देखना। अपने पास परऑक्साइड होता है, ठीक है, परऑक्साइड मैकेनिज्म इसकी एनसीईआरटी में दी है, उसी को डिस्कस करेंगे। परऑक्साइड मैकेनिज्म क्या होती है, तो परऑक्साइड क्या होता है ध्यान से देखो, पीएच बेंजोइल परऑक्साइड बना रहा हूं, C double bond O O C double bond O PH. Peroxide की बॉन्ड ब्रेकिंग कैसे होती है बेटा? परऑक्साइड की बॉन्ड ब्रेकिंग फ्री रेडिकली, ठीक है, तो इसको फ्री रेडिकली तोड़ लीजिए, आइए तोड़िए, रेडिकल रेडिकल बनेगा, क्या बनेगा, दो बनेंगे क्या, PH C double bond O radical, ऐसा दिखेगा। अब यहां पर जो PH C double bond O radical है ये CO2 गैस को रिलीज कर देगा और एक नया रेडिकल जनरेट हो जाएगा। ध्यान से देखना जरा। अब यहां बॉन्ड ब्रेकिंग होगी रेडिकल रेडिकल, ये इससे कंबाइन कर दो CO2 बन गया और यहां आ गया पीएच रेडिकल प्लस CO2, ऐसा दिखेगा, ठीक। अब इसके बाद पीएच रेडिकल अटैक करेगा किस पर, अल्कीन पर। मैं इथीन का समझा देता हूं, इथीन से पॉलीथीन बनाना है ना, तो हम क्या कर रहे हैं, इथीन से, इथीन से हम क्या बना रहे हैं, पॉलीथीन। पॉलीथीन का रिप्रेजेंटेशन ऐसा होता है, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। अब ये जो पीएच रेडिकल है ये अल्कीन यानी कि इथीन पर अटैक करेगा, तो आप क्या करो, इथीन को तोड़ लो। तोड़िए कैसे, रेडिकल रेडिकल, पीएच रेडिकल को CH2 रेडिकल से जोड़ दीजिए, तो पीएच CH2 रेडिकल जोड़ दिया ना, तो रेडिकल खत्म हो गया ना, एक नया CH2 रेडिकल जनरेट हो गया, ऐसा दिखेगा, ठीक है। और अब इसकी रिएक्शन फिर से कराइए, ऐसे कराते रहिए इसकी रिएक्शन, तो पीएच CH2 CH2 रेडिकल की रिएक्शन बेटा अल्कीन से फिर कराइए, ऐसा ऐसा, देखो फिर ये रेडिकल बनेगा ऐसा ऐसा, तो पीएच CH2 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 रेडिकल ऐसा दिखेगा आपको, देखो। अब ऐसे बहुत सारे रेडिकल कंबाइन होते जाएँगे, होते जाएँगे, होते जाएँगे, ठीक है। इसका नाम हम बोल सकते हैं, इधर से चेन इनिशिएट हो रही है ना, स्टार्ट हो रही है, तो इसको हम बोल सकते हैं चेन इनिशिएशन, इस स्टेप को चेन इनिशिएशन। और ये हो रहा है चेन प्रोपोगेशन, आगे रेडिकल बढ़ रहे हैं, तो इस तरीके से चेन आगे और भी प्रोपोगेट होती रहेगी। तो इसके आगे और भी करते जाओ, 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 और भी करते जाओ। तो मैं इसको ऐसा लिख रहा हूँ, पीएच CH2 CH2 यूनिट बहुत सारी आ जाएँगी, तो होल एन लिख देता हूँ ऐसा, और CH2 CH2 रेडिकल इस तरीके से, ऐसी बहुत सारी यूनिट आती जाएँगी। इसका आप फर्दर पॉलीमराइजेशन कराओगे, है ना, तो आप कराते जाओ, कराते जाओ, कराते जाओ, तो ऐसे दो रेडिकल मिल जाएँगे आपको इस टाइप के, उनको कंबाइन करा दो तो चेन टर्मिनेशन हो जाएगा। अगले पेज पे लिखूँगा, ऐसे आपके बहुत सारे बढ़ते जाएँगे, है ना। मैकेनिज्म बेसिक है बिल्कुल, रेडिकल रेडिकल बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, है ना। क्लियर है? <clears throat> स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लो। चलें आगे। अब इसकी कॉम्बिनेशन करा दो, ठीक है, अब इसकी कॉम्बिनेशन करा दो इस टाइप की। देखो इसके बाद और भी कराओगे रिएक्शन, कराते जाओ, कराते जाओ, इस टाइप से मैंने लिख दिया है ना। अब इसकी आप कॉम्बिनेशन करा दो, कैसे, ध्यान से देखना जरा। इसका आप कॉम्बिनेशन करा दो तो P H C H two C H two whole N, termination करा दो, C H two C H two radical. ऐसा ही एक और लिख लेता हूँ, P H C H two C H two whole N, C H two C H two radical, और इनका कॉम्बिनेशन करा दोगे तो कुछ इस तरीके से दिखेगा, P H C H two C H two whole N, फिर सी एच टू, और ये कंबाइन हो जाएगा दूसरे वाले से, P H C H two C H two whole N, C H two C H two, और इसका बॉन्ड बन जाएगा ऐसा। हो गया पॉलीमराइजेशन। अब इसका जनरल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, इन जनरल हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं, तो जो पॉलीमर का रिप्रेजेंटेशन होता है वो हम ऐसे करते हैं, C H two C H two की बहुत सारी यूनिट रिपीट हो रही है। अब इसमें बेटा मैथ मत लगा देना कि सर एन और N, N plus N, two N, और यहां भी दो और दो चार, एन प्लस फोर, ऐसा नहीं लिखते, इन जनरल मान लेते हैं कि एन है, है ना, क्लियर है। तो ये चेन टर्मिनेशन स्टेप बोल सकते हो इसको, ठीक है। तो इस तरीके से इसकी मैकेनिज्म होती है, है ना। स्क्रीनशॉट ले लो इसका फटाफट से, ठीक है। आगे बढ़े, <clears throat> क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? धन्यवाद सभी लोगों को बहुत बहुत यहां पर आने के लिए। चलें आगे, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो ये इसकी मैकेनिज्म थी। अब हम एक एक करके पॉलीमर डिस्कस करेंगे और एग्जाम के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मोनोमर पॉलीमर, बहुत बार एग्जाम में आया, बहुत बार, ठीक है। चलो भाई आइए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, ठीक। पहला मैं स्टार्ट कर रहा हूं प्रोपीन। प्रोपीन क्या होता है बेटा? प्रोपीन क्या होता है बेटा? प्रोपीन होता है C H three single bond C H double bond C H two, इसको बोलते हैं प्रोपीन। पॉलीप्रोपीन कैसे बनेगा? आपको क्या करना है, रेडिकल मैकेनिज्म हमने समझ ली, तो आप क्या करो, पाई बॉन्ड को ब्रेक करके रेडिकल रेडिकल बना के ज्वाइन करा दो। कैसे कराना है ध्यान से देख लो जरा। जैसे मान लो ये है तो इसको मैं ऐसे लिख रहा हूं C H double C H two और ऐसा लिख रहा हूं, ठीक है। अब इस बॉन्ड को आप ब्रेक कर दो, तो आपने इस बॉन्ड को ब्रेक किया तो रेडिकल रेडिकल मिला। ऐसे आप ऐसा ही एक और मॉलिक्यूल लिख लो, एक और लिख लो, एक और लिख लो, बहुत सारे लिख लो ऐसे ही मॉलिक्यूल, और रेडिकल को ज्वाइन करा दो। तो रेडिकल को ज्वाइन कराओगे तो आपको ऐसा दिखेगा C H single bond C H two, और यहां क्या लगा हुआ है सी एच थ्री, ठीक, और यहां क्या कर देंगे ऐसे होल एन, ऐसा रिप्रेजेंटेशन होता है। लास्ट में पीएच वगैरह आता है क्योंकि अपन बेंजोइल पेरोक्साइड लेते हैं ना, लेकिन उसको लिखते नहीं है अपन, ऐसे ही रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। तो आप क्या करो, रेडिकल ज्वाइन करा दो। जैसे मान लो ये लो, एक मैं दिखाई देता हूं करा के, एक और रेडिकल ऐसा बना दिया मैंने, लो, तो अब आप इनको ज्वाइन कराते जाओ, इधर एक बना लो, ऐसे आपके बहुत सारे बनते जाएंगे। तो रेडिकल रेडिकल को ज्वाइन कराते जाना बस बेटा, है ना, सारे रेडिकल ज्वाइन कराते जाओ, ऐसा दिखेगा स्ट्रक्चर, है ना। इधर मैंने आपको यूजेस वगैरह भी लिख रखे हैं, तो ये पढ़ते जाना आप साथ साथ। टॉयज में पाइप, फाइबर और रोप्स बनाई जाती हैं इससे, ठीक है। तो रेडिकल रेडिकल की ज्वाइनिंग करानी है। <laughs> मोहित कह रहे हैं सर ये कौन सा सब्जेक्ट है, फिजिक्स या बायोलॉजी? बेटा ये सोशल साइंस है। आगे चलें, क्लियर है एकदम? क्लियर है? बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। इसी तरीके से अपन लिखते जाएँगे। आगे चलो, सेकंड स्टाइरीन है। आओ जरा स्टाइरीन की बात कर लेते हैं। अगर मैं स्टाइरीन की बात करूँ आपसे तो स्टाइरीन होता है PH single C H double bond C H two. अब आपने ऑब्जर्व तो कर ही ली होगी रिएक्शन कैसे करानी है, है ना? तो आप इतने पार्ट का पॉलीमराइजेशन कराते जाओ, बस अल्कीन वाले पार्ट का पॉलीमराइजेशन कराओ, पीएच वैसे ही आ जाएगा जैसे मिथाइल लटका हुआ था पीछे, जैसे पीएच लटक जाएगा, है ना? कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा, देखना जरा, C H single bond C H two, यहां क्या आ जाएगा पीएच, और यहां लगा दूँगा होल एन, ऐसा, ठीक है। तो स्टाइरीन का पॉलीस्टाइरीन होता है, पॉलीस्टाइरीन इसे बोलते हैं। क्लियर एकदम? ठीक है। यूजेस पढ़ते जाना, toys, radio, TV cabinet, insulator, wrapping material वगैरह बनाते हैं, ठीक है। आगे बढ़े, पीएच क्या है बेटा? <laughs> ड्रॉप लिया है तुमने, सही बताओ। <laughs> यार, बहुत सही। <laughs> मेरे ख्याल से अगर तुम्हें पीएच नहीं पता तो एक काम कर लेना चाहिए, एक साल और ड्रॉप ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, एक साल और अच्छे से पढ़ो ना, लेकिन पढ़ाई करनी है तो। आगे चलें, चलें बेटा सिद्धांत आगे, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। <clears throat> अक्राइलोनाइट्राइल जो होता है वो होता है विनाइल साइनाइड, है ना? विनाइल साइनाइड को अक्राइलोनाइट्राइल भी बोलते हैं, ठीक है। इसका दूसरा नाम विनाइल साइनाइड भी बोल सकते हो। तो विनाइल साइनाइड में आप ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, आपको इतने पार्ट का पॉलीमराइजेशन कराना है, बाकी साइनाइड लटका देना, ठीक है। कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा, C H single bond C H two, और सी एच से क्या जुड़ा है? सी एन, ठीक है। इसको बोलते हैं पेन, ऐसा पान बोल दो, पान, अक्रीलेन या ऑर्लॉन भी बोलते हैं, ठीक है। क्लियर एकदम बेटा, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। मेरा कोई बर्थडे नहीं है बेटा, है ना? क्या साल में दस बार बर्थडे मनाओगे? तो ये होता है PAN, acrylonitrile, substitute for wool in making commercial fibres. ये याद करते जाना उधर के, है ना। यूजेस कभी कभी एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए मैंने लिख दिए हैं आपके लिए, है ना। एनसीईआरटी से उठा के लाए, क्योंकि एनसीईआरटी से ही आता है पॉलीमर, ठीक है। हमने तो बनाया नहीं है, बना लो जल्दी फटाफट से ये, है ना। क्लियर है?
चलें आगे, तो ये होता है विनाइल साइनाइड या अक्राइलोनाइट्राइल, और ये होता है पॉलीअक्राइलोनाइट्राइल, ठीक, क्लियर। विनाइल क्लोराइड देखो बेटा क्या होता है, देखना जरा। विनाइल क्लोराइड होता है C H two double bond C H single bond C L. जैसे तुम्हारा विनाइल साइनाइड था वैसे ही क्या है, विनाइल क्लोराइड है, है ना। तो C H two double bond C H C L, इसको मैं क्या बोलूँगा, विनाइल क्लोराइड। अब इतना तो तुम्हें समझ में आ गया मैकेनिज्म से कि रेडिकल रेडिकल की कपलिंग करानी है, सी एल को लटका देना, है ना। तो ऐसा दिखेगा आपको, देखो सी एच सी एल। बहुत ज्यादा कुछ खास बात नहीं है, बस आपको ये याद होना चाहिए कि कौन सा कंपाउंड क्या होता है। विनाइल क्लोराइड ये होता है, पॉलीमराइजेशन करा के ये लिख दोगे, है ना बेटा। पॉलीमर से मिनिमम एक सवाल तो आता ही है, है ना, ठीक है। तो ये होता है vinyl chloride, raincoat, handbag, water pipe, vinyl flooring वगैरह जो होती है ना, उसमें यूज करते हैं। चलें आगे बढ़े, <laughs> ठीक है, क्लियर है एकदम, धन्यवाद बेटा, वेरी गुड। फटाफट से नोट कर लो, क्लियर। <laughs> अरे भाई मेरी शक्ल नहीं देखनी तो बैक बटन दबा दो ना। <laughs> अरे यार बहुत ही पागल लोग हैं, हैं? तुमने क्यों जन्म लिया, अगर इस बात का तुम्हें जब पता चल जाए ना तो बहुत भला हो जाएगा, ठीक है। <laughs> टेट्राफ्लोरोइथिन देखना जरा, C F two double bond C F two, ठीक है, ऐसा आएगा टेट्राफ्लोरोइथिन, ठीक है। टेट्रा का मतलब चार, फ्लोरो मतलब चार फ्लोरीन, इथिन मतलब कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, <laughs> ठीक है। <laughs> कैसा बनेगा ध्यान से देखना जरा, बहुत ध्यान से। कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, ठीक है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, इसका पॉलीमराइजेशन करा दोगे रेडिकल से और चार फ्लोरीन यहां पर लटका देना, तो ऐसा दिखेगा देखो, C F two single C F two और इधर और इधर, ये कार्बन से बॉन्डिंग है, है ना, तो यहां आ जाएगा होल एन, ठीक, यहां आ जाएगा whole N. Non stick surface coated utensils बनाने के काम आता है ये। अरे नॉन स्टिक तवा होगा ना आपके घर पे, <laughs> ठीक है, नॉन स्टिक तवा होगा। <laughs> क्यों है क्या नहीं तुम्हारे घर पे? क्यों कर्मा, नॉन स्टिक तवा है, <laughs> उसी में अपना मुंह दे देना। चलें आगे, आगे बढ़े। तो टेट्राफ्लोरोइथीन जो है वो टेफ्लॉन का मोनोमर है, टेट्राफ्लोरोइथीन, ठीक है। एक तो लोगों को क्या है, अच्छी चीजें मिल जाती है ना, पचती नहीं है, मेन चीज यही है बेटा, थोड़ा ध्यान रखा करो जीवन में, तुम्हारे लिए कर रहे हैं ये, है ना। तो टेट्राफ्लोरोइथीन से क्या बनता है, टेफ्लॉन। क्लियर है एकदम?
ठीक है, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ा जाए, आइसोप्रीन, ठीक है। आइसोप्रीन क्या होता है? आइसोप्रीन होता है बेटा सी एच टू, ध्यान से सुनना, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। C, C H three, single bond C H, double bond C H two. ये क्या है? अगर मैं इसकी आईयूपीएसी नंबरिंग करूं तो वन टू थ्री फोर ऐसे लिख सकता हूं, ठीक है। तो मैं इसको ऐसा भी लिख सकता हूं, two methyl, two methyl one comma three butadiene, क्या आएगा? Butadiene, two methyl one three butadiene, two methyl one three butadiene, ठीक है। तो ये होता है क्या? आइसोप्रीन बोलते हैं इसको, two methyl one three butadiene. IUPAC name तो आता ही आपको, है ना। अब मुझे इसका क्या कराना है? पॉलीमराइजेशन कराना है। कैसे कराएंगे? ध्यान से सुनना जरा। मैं क्या कर रहा हूं, इस बॉन्ड को तोड़ दूं, रेडिकल रेडिकल, इस बॉन्ड को तोड़ दूं, रेडिकल रेडिकल। अब देखो इन दोनों को आपस में जोड़ देना, इन दोनों को, ठीक है, और इसकी आगे और इसकी पीछे की तरफ से चेन बढ़ा देना, ठीक। तो कैसा दिखने वाला है आपको? ये ऐसा दिखने वाला, ध्यान से देखना जरा, है ना। C H two single bond C, यहां क्या आएगा? C H three double bond C H single bond C H two, ऐसा, और ये ऐसा दिखेगा, देखो इस तरीके से, ठीक है, ऐसा आएगा। क्लियर है एकदम? इस तरीके से दिखेगा। अब ये जो नेचुरल रबर होता है जिसको सिस वन फोर पॉलीआइसोप्रीन बोलते हैं, ये दिखता कैसे है? नेचुरल रबर दिखता कैसे है, ये मैं आपको अगले पेज पे दिखा रहा हूं। ये सिस क्यों बोला अपन ने इसको, है ना। सिस बेटा इसलिए बोला क्योंकि ये वाला जो डबल बॉन्ड है ये जीआई एग्जिबिट करता है। ये क्या करता है? एग्जिबिट्स ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ठीक है। क्या एग्जिबिट करता है बेटा ये? जीआई एग्जिबिट करता है, ठीक है। अब ये कैसे बनाएंगे इसको, अब मैं नेक्स्ट पेज पे बना रहा हूं, पहले आप इसको देख लो, ठीक है। क्लियर है एकदम? क्या ये बात क्लियर है? आगे बढ़े, क्लियर है एकदम? <laughs> अरे भाई क्यों गुस्सा आ रहा है? <laughs> चलो भाई नोट करो, जो पढ़ने वाले बच्चे फटाफट से नोट कर लो। <laughs> तुम ही आए थे पहले पंगा लेने के लिए, क्यों? जल्दी चलें आगे, क्लियर है? चलो अब ध्यान से देखना जरा, मैं इसको सिस फॉर्म कैसे बना रहा हूं, ध्यान से देखो, मैं इसको सिस फॉर्म कैसे बना रहा हूं, ध्यान से देखना। C H two single C, C H three double C, C H two, ठीक है, ध्यान से देखना जरा। देखो मैंने सी एच टू लिख दिया, इधर मिथाइल लिख दिया। अब सुनना, इस कार्बन पर एक एच है और ये यहां से लीनियर चेन आगे बढ़ रही है, है ना। इस कार्बन पर एच है, इस कार्बन पर क्या है, एच है, और लीनियर चेन यहां से आगे बढ़ रही है, ठीक है। तो अब देख, देखना ध्यान से, अब मैं लिखूंगा ऐसे सी डबल बॉन्ड सी, सी एच टू, इधर चेन आगे बढ़ेगी, इधर एच आएगा और इधर मिथाइल आएगा। क्लियर है एकदम? ध्यान से देखना जरा, पढ़ने वाले थोड़ा ध्यान दो, है ना, बाकी ये सब तो चलता रहेगा। यहां देखना जरा, सी डबल सी है, इस तरफ चेन बढ़ रही है, इस तरफ चेन बढ़ रही है, फिर यहां डबल आएगा, इधर चेन बढ़ेगी। तो आप ध्यान से देखो, इधर सी एच टू के साथ चेन जो बढ़ रही है, इधर बढ़ रही है, ये सेम साइड है, सेम साइड है तो मैं क्या बोलूंगा इसको, सेम साइड है तो क्या बोलूंगा, सिस बोलूंगा। इस डबल बॉन्ड के लिए देखो यहां पर बढ़ रही है, इसको सिस बोलूंगा। इसी तरीके से आगे रिपीटेशन चलता रहेगा। तो ये सारे के सारे डबल बॉन्ड क्या होते हैं, सिस। तो ऑल सिस कॉन्फ़िगरेशन वाले होते हैं ये। ऑल सिस कॉन्फ़िगरेशन होगा तो इसको बोलते हैं अपन नेचुरल रबर। क्या बोलते हैं, नेचुरल रबर, ठीक है। ऑल सिस कॉन्फ़िगरेशन को क्या बोलते हैं, नेचुरल रबर, ठीक है, क्लियर। ऑल सिस कॉन्फ़िगरेशन को क्या बोलते हैं, नेचुरल, नेचुरल रबर, ठीक है। ऑल सिस कॉन्फ़िगरेशन को क्या बोलते हैं, नेचुरल रबर, ठीक है, क्लियर। अब अगर मैं यहां पर लिख दूं, ध्यान से देखना जरा, अब अगर मैं यहां पर लिख दूं ऑल ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन, ध्यान से सुनना जरा, ऑल ट्रांस कॉन्फ़िगरेशन, तो इसका नाम होता है गुट्टा पर्चा। क्या होता है, गुट्टा पर्चा, ध्यान रखना। अगर ये सारे के सारे ट्रांस हो जाएं, अगर सारे ट्रांस हो जाएं तो उसका नाम गुट्टा पर्चा होता है। सारे सिस हो जाएंगे तो क्या होगा, नेचुरल रबर। क्लियर है, क्लियर है, चलें आगे बढ़े, क्लियर। तो ये मैं समझा रहा था, अगर ये सारे सिस हैं तो नेचुरल रबर बोलेंगे, सिस वन फोर आइसोप्रीन, जैसे ये लिखा था आपका पीछे, देखो cis one four poly isoprene, poly माना तो पॉली लगा देंगे, है ना। तो सिस वाले सारे के सारे क्या होंगे, नेचुरल रबर, और ट्रांस वाले क्या होंगे, गुट्टा पर्चा। क्लियर एकदम? फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। वेरी नाइस। <laughs> गुटका पर्चा नहीं, गुट्टा पर्चा। <laughs> चलें आगे बढ़े। <laughs> चलेंगे आगे बढ़े जी मास्टर, क्लियर है? हम्म। <laughs> जितनी देर बकवास करते हो उसमें से कुछ क्वेश्चन करा दोगे तो फिर से लिखो जरा, पूरा नहीं पढ़ पाया मैं, तो क्या चला जाएगा। बहुत बढ़िया बेटा, वेरी नाइस। जितनी देर तुम लिखने में टाइम बर्बाद करते हो उतनी देर में दो चार बार ये लिख लोगे तो प्रैक्टिस हो जाएगी, एग्जाम में अच्छे नंबर आएंगे, तुम्हारा भला हो जाएगा, ठीक है।
आगे बढ़े। तो ये कहानी समझ में आ गई, चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। अगला है क्लोरोप्रीन, अगला है क्लोरोप्रीन, ठीक है, आओ जरा। क्लोरोप्रीन क्या होता है, देखो अभी मैंने आपको नेचुरल रबर समझाया, ठीक है, नेचुरल रबर जैसा मैंने बताया आपको, अब मैं आपको क्लोरोप्रीन बता रहा हूं। तो नेचुरल रबर जैसा ही है ये, बस इसको सिंथेटिक रबर बोलते हैं, ऐसा बोल सकते हो आप इसको, है ना। देखो नेचुरल रबर नेचुरल रबर होता है, ठीक है, और नियोप्रीन जो होता है उसको सिंथेटिक रबर बोलते हैं, ठीक, क्लियर है। तो इसका अगर मैं आईयूपीएसी नेम लिखूंगा तो क्या आएगा, वन टू थ्री फोर, क्या आएगा, two chloro, two chloro one comma three butadiene, सही है ना, two chloro one three butadiene, clear है एकदम, वेरी नाइस। नियोप्रीन कैसे बनेगा, जैसे तुमने पीछे नेचुरल रबर बनाया था ना वैसे ही बना देना। कैसे, देखो रेडिकल तोड़ लोगे आप ऐसे, देखो रेडिकल तोड़ लोगे ऐसे, रेडिकल रेडिकल, यहां रेडिकल तोड़ लोगे ऐसे, इन दोनों को जोड़ दो और इधर से चेन आगे बढ़ा दो, इधर पीछे बढ़ा दो, तो कैसा दिखेगा, C H two single bond C, यहां क्या आएगा C L double bond C H single bond C H two, ऐसा आएगा, होल एन। अब दोनों में डिफरेंस क्या है, नेचुरल रबर में और इसमें क्या डिफरेंस है। नेचुरल रबर में यहां मिथाइल होता है, हाँ, और यहां सी एल है, क्लियर है। नेचुरल रबर में यहां मिथाइल होता था, यहां सी एल है, क्लियर बेटा, ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। <coughs> आ गया स्वाद, चलें आगे बढ़े, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। आप ऑब्जर्व कर लो ना, देखो नेचुरल रबर में यहां क्या था, देखो जरा नेचुरल रबर में, अरे कहां गया, नेचुरल रबर में यहां क्या था, देखो नेचुरल रबर में यहां सी एच थ्री है, नियोप्रीन में यहां सी एल है, ठीक है, क्लियर। तो ये कहानी है, तो ये होता है नियोप्रीन। वेजिटेबल ऑयल और मिनरल ऑयल का रेजिस्टेंट होता है ये, ध्यान रखना। कन्वेयर बेल्ट में यूज करते हैं इसको। कन्वेयर बेल्ट तो आपने देखा ना, मशीन होती है जिसमें ब्लैक कलर का बेल्ट होता है, उसको कन्वेयर बेल्ट बोलते हैं, है ना, ठीक है, क्लियर। चलें आगे, क्लियर है एकदम, धन्यवाद बहुत बहुत आपको।
चलो भाई ध्यान से देखना जरा। <clears throat> अगला देखो जरा, एग्जाम्पल ऑफ एडिशन पॉलीमर में अपन आगे चलते। देखो अभी तक क्या कहानी थी, आप ध्यान से समझना। यहां सिर्फ एक एक पॉलीमर था, एक एक मोनोमर था, एक ही टाइप का, ऐसा बोलो, एक एक मतलब एक ही टाइप का था। तो यहां एक ही टाइप का था, ठीक है, इसको होमोपॉलीमर बोल सकते हो, जहां एक एक टाइप का है। ये एक ही टाइप का होमो, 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 ये भी होमो, ये भी होमो, ये भी होमो, एक ही टाइप वाले क्या है, होमो हैं ये सारे। अब आप ध्यान से देखो जरा यहां पर, अब यहां दो आ गए, देखो जरा ध्यान से, दो आ गए, देखो वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन आ गए। इसका मतलब ये कोपॉलीमर के एग्जांपल है, ठीक है, जहां दो आ जाएंगे कोपॉलीमर के एग्जांपल है। क्लियर? तो वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन की बात करें तो ऐसा आएगा C H two double bond C H single bond C H double bond C H two, इसको क्या बोलते हैं, वन थ्री ब्यूटाडाइन, ठीक है। स्टाइरीन कैसा होता है, P H single bond C H double bond C H two, इसको बोलते हैं स्टाइरीन, ठीक है। तो वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन का कॉम्बिनेशन करा दो, कैसे कराओ, रेडिकल बना लो। क्या करो आप, रेडिकल बना लो कुछ इस तरीके से, ध्यान से देखना जरा। आप ये पाई बॉन्ड ब्रेक कर लो, रेडिकल रेडिकल, ये ब्रेक कर लो, रेडिकल रेडिकल, ये ब्रेक कर लो, रेडिकल रेडिकल। अब इनका आप कॉम्बिनेशन करा दो, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन कैसे दिखेगा वो मैं दिखा देता हूं आपको। C H two single C H, देखो यहां ये दोनों रेडिकल ज्वाइन हो जाएंगे तो डबल आ जाएगा, सी एच फिर सी एच टू आएगा, ठीक है। अब देखना जरा, यहां से ये रेडिकल जुड़ेगा, सी एच आ जाएगा, फिर पी एच आ जाएगा और फिर सी एच टू, ऐसा छोड़ देते हैं अपन इस तरीके से। देखो तो वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन के कोपॉलीमराइजेशन से बनता है बेटा ये, है ना, कोपॉलीमराइजेशन से। क्लियर? क्लियर है? आगे बढ़े। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, क्लियर है। तो ये कहानी है। तो वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन के कोपॉलीमराइजेशन से बनता है, ठीक है। टायर में यूज करते हैं इसको, footwear, floor tiles, cable insulation वगैरह में, ठीक है। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। स्क्रीनशॉट लेना, ले लो जल्दी से। चलो भाई बहुत बढ़िया, ये हो गया वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन का। एक होता है सिमिलर इसी जैसा, सिमिलर इसी जैसा वन थ्री ब्यूटाडाइन और अक्राइलोनाइट्राइल। देखो सिमिलर इसी जैसा होता है, देखना जरा ध्यान से। वन थ्री ब्यूटाडाइन हो गया आपका ये, और अक्राइलोनाइट्राइल हो गया आपका ये, याद करो। अब आप क्या करोगे, रेडिकल बना लोगे, बनाइए रेडिकल। रेडिकल बनाओगे तो ऐसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। और जब आप कॉम्बिनेशन कराओगे तो सेम वैसे ही बना देना पीछे जैसा, बस पीएच की जगह क्या लटका देना, सीएन। भाई पीछे वाले में तुम्हारा पीएच था, यहाँ सीएन हो जाएगा बस, ठीक है, इस तरीके से सीएन आ जाएगा यहाँ पर। ये रेजिस्टेंट होता है पेट्रोल, लुब्रिकेंट ऑयल और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट का, ध्यान रखना। ऑयल सील और टैंक लाइनिंग में यूज करते हैं। तो ये हो गया आपका ब्यूना एन, किसका है, वन थ्री ब्यूटाडाइन और अक्राइलो नाइट्राइल का, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़े, क्लियर है, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ूं क्या, कोपॉलीमर है ये, कोपॉलीमर, ठीक है, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। चलो भाई अब कुछ कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन कर लेते हैं। यहाँ पर क्या होगा, स्मॉल मॉलिक्यूल्स हम निकाल देंगे, ठीक है, फिर पॉलीमराइजेशन हम करा देंगे, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, हेक्सामिथिलीन डायमीन कैसा दिखता है, हेक्सा का मतलब छह और मिथिलीन का मतलब सी एच टू, डायमीन मतलब दो एन एच टू, और एडिपिक एसिड क्या होता है, सी एच टू, ठीक है, सी ओ ओ एच, यहां सी एच टू कितने, चार होते हैं, ठीक है, चार होते हैं सी एच टू और सी ओ एच। तो आप इसका कंडेंसेशन करा दो, कैसे, एसिड से ओ एच और एन एच टू से एच निकाल देना, अमाइड लिंकेज आ जाएगी, है ना। एसिड से ओ एच और एन एच टू से एच निकाल देना, मैं निकाल के बताता हूं आपको कैसा दिखेगा। देखो एन एच टू से एच निकाल दिया और एसिड से ओ एच निकाल दिया, तो ऐसा दिखेगा, देखो ऐसा दिखेगा। अब आप ऐसे ही यूनिट रख लो बहुत सारी, है ना, आप ऐसी इधर रख लो उधर रख लो, एसिड से ओ एच और एन एच टू से एच निकाल देना बस, तो रिपीट होती जाएँगी यूनिट। कैसा दिखेगा, रिपीटेड यूनिट ऐसी दिखेंगी आपको। देखो N H C H two छह, N H C double bond O, C H two चार, सी डबल बॉन्ड ओ, इस तरीके से होल एन, ऐसी यूनिट आपको दिखेंगी, नजर आएँगी, है ना, ठीक। तो ये होता है आपका nylon double six. Double six क्यों लगाते हैं, क्योंकि दोनों में ही छह कार्बन है। ये जो डबल छह लगाए ना, दोनों में ही छह कार्बन है। देखो इधर भी छह कार्बन है, इधर भी छह कार्बन है, दोनों जगह छह कार्बन है। क्लियर, ठीक है।
क्लियर है? तो क्या करना है, एसिड से OH और अल्कोहल से, सॉरी अमीन से H निकाल देना। क्लियर? चलो बहुत बढ़िया। अमाइड लिंकेज आ जाएगी, अमाइड लिंकेज है ना। तो नायलॉन डबल सिक्स को तुम पॉलीअमाइड की कैटेगरी में रख सकते हो, ठीक है, क्लियर है। और ये रिएक्शन कब होती है, 553 केल्विन पर, और हाई प्रेशर यहां अप्लाई करते तब ये रिएक्शन होती है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। क्लियर? ये क्या कह रहे हैं बहुत देर से, सर एग्जाम में प्रोपेनल्डिहाइड का सेल्फ एल्डोल आया था, ट्रिक से रॉन्ग हो गया। तुमने बीटा एच ले लिया होगा बेटा, <laughs> अल्फा एच लेते हैं उसमें। <laughs> ठीक, बना के देख लेना, बन जाएगा। अगला है बेटा कैप्रोलैक्टम, ठीक है। कैप्रोलैक्टम, लैक्टम नहीं लैक्टम, कैप्रोलैक्टम क्या होता है ध्यान से देखना जरा। सात की रिंग होती है, सात कार्बन की है ना, सॉरी सात आ, मेंबर की रिंग होती है, इसमें छह कार्बन होते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, ऐसा, ठीक है। इसको बोलते हैं कैप्रोलैक्टम, ठीक है। तो कैप्रोलैक्टम को जब पानी में डाल देते हैं, देखो यहां लिखा है ना, इतने टेम्परेचर पर पानी में डाल दो तो इसका हाइड्रोलिसिस करा के पॉलीमराइजेशन करवा देना, ठीक है। कैसे कराना है ध्यान से देखो, मैं जब इस बॉन्ड को ब्रेक करूंगा तो इधर H और इधर क्या आएगा OH, तो यहां कैसा दिखेगा देखो, यहां दिखेगा NH2, इधर NH2, एक दो तीन चार पांच, पांच कार्बन यहां, और सिक्स्थ कार्बन जो है वो कौन सा है, सी डबल बॉन्ड ओ वाला। अब आप क्या करो, ऐसी ही बहुत सारी यूनिट लिख लो, एसिड से OH और NH2 से H निकाल देना, है ना। ऐसे ही बहुत सारी यूनिट लिख लो, एसिड से OH और NH2 से H निकाल देना, तो ऐसा दिखेगा NH, ठीक, CH2 पांच, C double bond O whole N। देखो ये यहां निकल जाएगा OH और यहां से H निकल जाएगा, तो ये यूनिट बार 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 रिपीट होती जाएगी, ठीक है, क्लियर। चलें आगे बढ़े। <laughs> क्लियर एकदम, चलो बहुत बढ़िया। तो ये टेम्परेचर और वाटर डाल देते तो ऐसा होता है, नोट कर लो इसको, रोप फैब्रिक वगैरह बनाने के काम में आता है ये। चलें आगे बढ़े, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। तो ये हो गया कैप्रोलैक्टम, नायलॉन सिक्स है ना, क्योंकि छह कार्बन है इसमें। चलो भाई अब चलते हैं हम यहां पर, ध्यान से देखना जरा, इथिलीन ग्लाइकोल और टेरिथैलिक एसिड। टेरिथैलिक एसिड क्या होता है ध्यान से देखो जरा, टेरिथैलिक एसिड ऐसा दिखता है, इसको बोलते हैं टेरिथैलिक एसिड।
ऐसा, ठीक है। और इथिलीन ग्लाइकोल जो होता है वो होता है बेटा ऐसा, C H two, C H two, O H और ओ एच, ऐसा होता है इस तरीके से, ठीक है, ऐसा होता है। अब आप ध्यान से देखो, एसिड से ओ एच और अल्कोहल से एच निकाल देना, ठीक है, तो ऐसा दिखेगा आपको। एसिड से ओ एच और अल्कोहल से एच निकाल देना, एसिड से ओ एच निकालोगे अल्कोहल से एच तो ऐसा दिखेगा, O C H two C H two, ठीक है। फिर यहां भी क्या होगा, ओ, ये भी एच इधर निकल जाएगा और यहां सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, इस तरीके से <clears throat> ये ओ एच निकल जाएगा ना एसिड से, ऐसा दिखेगा। तो ऐसे आप बहुत सारी यूनिट को रिपीट कराते जाओ, है ना। अभी तो यहां मैं चलो एच लिख देता हूं, ऐसे यूनिट लिख के रिपीट करा देना। यहां भी मैं ओ एच लिख देता हूं अभी, ताकि आपको समझ में आ जाएगी मैंने यहां पर एक बार वाटर निकाल दिया। अब ये इधर से निकाल दो और ये एच इधर से निकाल दो, कैसा दिखेगा देखो। जब आप इसका पॉलीमराइजेशन कराओगे, बहुत सारी यूनिट लिख के वाटर निकालोगे तो इस टाइप से दिखेगा। और यहां पर एस्टर लिंकेज बनेगी, एस्टर वाली। नायलॉन में अमाइड बनती है, यहां एस्टर बनती है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, पॉलिएस्टर, ठीक है, पॉलिएस्टर जो कपड़े बनते हैं ना उसके धागे वागे बनाने के काम आता है ये। तो इसको टेरिलीन या डेक्रॉन बोलते हैं, ध्यान रखना। और ये रिएक्शन होती है 420 से 460 केल्विन पर, और कैटलिस्ट यहां यूज करते हैं जिंक एसीटेट और एंटीमनी ट्राइऑक्साइड। एंटीमनी ट्राइऑक्साइड ये होता है और zinc acetate Z N O C O C H three का होल ट्वाइस, ऐसा होता है, ठीक है। एस्टर लिंकेज होती है, एस्टर लिंकेज, ठीक, क्लियर। फटाफट से स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं सर, चलें आगे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अगला देखो ग्लिप्टल होता है, इसमें क्या होता है, थैलिक एसिड होता है। देखो पिछले वाले में टेरीथैलिक होता था, यहां थैलिक होता है। डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन आते, सीधे नंबर आएंगे, है ना। थैलिक एसिड कैसा दिखता है, ऐसा, ठीक है, ऐसा दिखता है थैलिक एसिड। टेरीथैलिक एसिड में यहां पैरा पर सीएच होता है, थैलिक में यहां, आइसोथैलिक में मेटा पर होता है ना, वो खैर पॉलीमर चैप्टर में नहीं है। इथिलीन ग्लाइकोल कैसा होता है, ऐसा। और जब तुम क्या करोगे, जब तुम इसमें से, जब तुम इसमें से वाटर निकालोगे, ठीक है, तो ऐसे लिख रहा हूं मैं, तो सी डबल बॉन्ड हो, यहां से ओएच, यहां से एच उठा लेना, तो ऐसा दिखेगा आपको, O C H two C H two O H. एक यहां ले लो इथिलीन ग्लाइकोल का, एक इस तरफ ले लो, ठीक है, ओ C H two C H two O H, इस तरीके से, ठीक है, ऐसा दिखा सकते हो आप, है ना। बाकी चलो एक एक दिखाना है तो एक यहाँ दिखा दो, एक यहाँ दिखाओ मत, बस ऐसे छोड़ देना इस तरीके से कि यहाँ भी आप रिपीट करोगे ना तो यहाँ भी आ जाएगा, इस तरीके से दिखाना है आपको, है ना। बाकी दिखाना चाहो तो दिखा भी सकते हो। तो यहाँ से ओ एच हटा देना, यहाँ से एच हटा देना, यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच, तो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। इस तरीके से आप रिप्रेजेंटेशन कर सकते हो, ठीक है, क्लियर, नोट कर लो, स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, ठीक है। इस तरीके से हम दिखा देते हैं। अगला देखते हैं, अगला है phenol plus formaldehyde, Bakelite formation. देखो फिनॉल क्या होता है बेटा, फिनॉल होता है ऐसा, फॉर्मेल्डिहाइड कैसा होता है ऐसा, है ना। एसिडिक या बेसिक मीडियम में यहाँ पर पॉलीमराइजेशन होता है। पहले लीनियर पॉलीमर बनता है जिसको नोवोलैक बोलते हैं, फिर उसका क्रॉस लिंकिंग हो जाती है। कैसे होती है ध्यान से देखना जरा, अगले पेज पे आपको समझा रहा हूँ, ठीक है, एसिडिक मीडियम में समझा देता हूँ। मेरे पास फिनॉल है, फिनॉल की रिएक्शन होती है फॉर्मेल्डिहाइड से इन एसिडिक मीडियम या बेसिक मीडियम, मैं एसिडिक में समझा रहा हूँ। तो H plus के साथ इसकी रिएक्शन होगी तो ये क्या बनाएगा, देखो C H two double bond O है, ये H plus आएगा, ये बॉन्ड ऐसे तोड़ सकते हो तो माइनस प्लस, इसको इससे जोड़ दो, समझाने के लिए बता रहा हूँ इस तरीके से, ऐसा सोच लो आप, है ना। अब इस प्लस का यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन करवा दो, तो OH क्या है, प्लस एम या, या ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग, है ना। तो सी एच टू प्लस कहाँ जाएगा, ऑर्थो पे और पैरा पे, ठीक है। तो मैं इसको इस तरीके से लिख रहा हूँ कि अगर एक मोल हुआ तो ऐसा दिखेगा, और अगर दो मोल कराओगे, है ना, तो ऐसा भी बन सकता है, क्योंकि एनसीईआरटी में इन सबको कंसीडर किया उन्होंने, है ना। और तीन कराओगे तो ऐसा भी बन सकता है। सारी ऑर्थो पैरा ऑक्यूपाई करा देना इस तरीके से, है ना। अगर लीनियर पॉलीमराइजेशन आपको कराना है इसका, लीनियर सीधी सीधी लिंकिंग, तो आप इसको जोड़ दो। कैसे, ध्यान से देखना जरा, पहले आप इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं अगले पेज पे बताता हूँ। नोवोलैक होता है वो लीनियर होता है, बैकेलाइट में क्रॉस लिंकिंग हो जाती है, दो यूनिट चिपक जाती है, है ना, ठीक है, ठीक।
क्लियर? आगे बढ़े, चलो भाई बहुत बढ़िया। अब देखना जरा, मैं नोवोलैक बनाना बता रहा हूं आपको, नोवोलैक कैसे दिखता है। नोवोलैक जो होता है वो लीनियर होता है, है ना। कैसा दिखता है ध्यान से देखो जरा। नोवोलैक में क्या करो आप, लीनियरली जोड़ दो। कैसे? यहां जो C H two O H था, ठीक है, ऐसी मैं यूनिट लिख लेता हूं, है ना, यहां मैं बहुत सारी यूनिट लिख रहा हूं। यहां C H two O H था, ठीक, यहां सी एच टू एच, ऐसी बहुत सारी यूनिट है। अब तुम्हारा मीडियम जो है वो एसिडिक आपने लिया है, तो क्या होगा यहां पर, ध्यान से देखना, ये इसका प्रोटोनेशन कर देगा, वाटर निकल जाएगा, यहां प्लस आ जाएगा, और ये प्लस यहां पर ई एस लगा देगा, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब। तो ऐसे करवाते जाओ आप, यहां भी प्रोटोनेशन करा के वाटर निकाल दो, यहां प्लस और इसका ई एस, ऐसा। तो पता है कैसा दिखेगा, यहां से भी कोई आ रहा होगा और ये वाला भी आगे जा रहा होगा, है ना, कहीं पे ऐसी यूनिट रिपीट हो रही होंगी। तो आपको लीनियर कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा, इस तरीके से यूनिट रिपीट होती हुई नजर आएंगी। इसका नाम है नोवोलैक, ठीक है, इसका नाम है बेटा नोवोलैक। क्लियर है एकदम? ऐसा होता है। तो लीनियर यूनिट जुड़ती जाएंगी, इसको क्या बोलेंगे हम, नोवोलैक, ठीक है, ऐसा होता है, ठीक है। स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे चलते हैं। मनीष बिल्कुल सही कह रहा हूं, फिर बैकेलाइट बनेगा, वेरी गुड। तो इसके बाद बैकेलाइट बना लेते हैं अपन, ठीक है, इसी की ही क्रॉस लिंकिंग करा देते हैं पैरा पर, है ना। नैरोलैक नहीं, नोवोलैक होता है बेटा, ठीक है, क्लियर। अब अगर मैं बैकेलाइट बनाऊं तो बैकेलाइट जो होता है वो क्रॉस लिंक्ड होता है, ध्यान से देखो जरा। अगर बैकेलाइट की बात करेंगे तो ये होता है क्रॉस लिंक्ड, थर्मोसेटिंग वाला है ना, क्रॉस लिंक्ड हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, मैं इसी चीज को रिपीट कर दूं कहां पर, नीचे की तरफ, तो ऐसा दिखने लगेगा अब आपको, है ना। ध्यान से, ध्यान से देखना है ना, ये मैं अभी नोवोलैक बना रहा हूं, है ना। इस तरीके से आगे चलेगा, इधर पीछे चलेगा, ठीक है। अब क्या होगा, देखो आपने एक इसका ये भी तो बनाया था कंपाउंड, कहां गया ये वाला पैरा वाला, ठीक है, यहां भी बनाया था, यहां भी बनाया था। तो क्या होगा, पैरा वाला जो C H two O H है, वहां से OH निकल के सी एच टू प्लस बनेगा और वो फिनॉल के पैरा पर अटैक कर देगा। तो पता कैसा दिखेगा, ध्यान से देखना आप, है ना, वो ऐसा दिखेगा। देखो यहां सी एच टू ओ एच होगा तो यहां से प्लस बन के ये पैरा पर अटैक करेगा, किसके, इसके, इसी यूनिट के। तो इस तरीके से दिखने लगेगा अब आपको। देखो ऐसा रिपीट होगा, क्रॉस लिंकिंग बन जाएगी, तो उस वाली यूनिट का मिरर इमेज लेकर देखो, इसका मिरर इमेज ले लो और बीच में सी एच टू लगा दो, खत्म हो जाएगा, है ना। देखो इसका मिरर इमेज लेकर बीच में सी एच टू लगा देना, ऐसा दिखने लगेगा अब आपको, ठीक है। उधर बढ़ा दो, इधर बढ़ा दो, इसको बोलते हैं बैकेलाइट, क्रॉस लिंक्ड होता है। मतलब आपकी नोवोलैक की दो यूनिट जुड़ गई, किससे? बीच में सी एच टू आ गया। फिर सुन लो, नोवोलैक की दो यूनिट जुड़ गई, बीच में सी एच टू आ गया, ठीक है, क्लियर है? ले लीजिए स्क्रीनशॉट, क्लियर, ठीक है, चलो बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। थर्मोसेटिंग पॉलीमर है बेटा ये, है ना। देखो मेलामाइन फॉर्मेल्डिहाइड नियरली इसी जैसा ही होता है। देखो मेलामाइन क्या होता है, एक बार मेलामाइन में लोन पेयर पूछे गए थे तो आप भी याद रखना, जेई में पूछे गए थे, लेकिन आप याद रखो फिर NEET के लिए, है ना। लोन पेयर कितने होते हैं इसमें बताओ? मेलामाइन में, मेलामाइन ये होता है, हर एक नाइट्रोजन पर एक एक होगा, कितने होंगे बेटा? छह, ठीक है, ध्यान रखना। और फॉर्मेल्डिहाइड कैसा होता है? ऐसा एच सी एच ओ, इस तरीके से, ठीक है। अब इसका पॉलीमर बनाओगे तो वैसे ही क्या करो, जैसे मैंने पीछे किया था, एच सी एच ओ जो है बॉन्ड तोड़ लो पाई वाला, ओ पर नेगेटिव सी पर पॉजिटिव, है ना, सी पॉजिटिव इस नाइट्रोजन से जुड़ जाएगा, तो N H C H two O H इस टाइप का दिखेगा आपको, है ना। तो मैं इस इधर बना के दिखा देता हूं आपको, ऐसा दिखने वाला है। यहां एन एच और यहां आ गया क्या सी एच टू, और ओ एच है तो यहां मैं ओ ऐसे छोड़ सकता हूं, क्योंकि पॉलीमराइजेशन कराओगे तो एच निकलेगा इसका। तो इस तरीके से आप दिखा सकते हो, रिप्रेजेंटेशन है ऐसा, है ना, ठीक है। तो ये मेलामाइन, ये फॉर्मेल्डिहाइड, आप चाहो तो इस तरीके से दिखाना चाहो तो ऐसा देखो, ये ऐसा टूटेगा जैसे आपने वहां किया था, यहां माइनस यहां प्लस, ये एच प्लस के साथ ऐसा बना देगा, और ये C H two plus N lone pair अपना इसको डोनेट कर देगा, है ना। इतनी सारी ऑर्गेनिक पढ़ ली, इतना तो समझ में आ ही रहा होगा। ये अपना लोन पेयर इसको दे देगा, है ना, ठीक। यहां एक पाई बॉन्ड रह गया, इसको बना लेना, ठीक है, क्लियर। धन्यवाद बहुत बहुत। चलें आगे बढ़े।
अरे वाह, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। सिमिलर होता है यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड। देखो यूरिया क्या होता है, नाच दो सीओ नाच दो, और इसकी रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड से होगी। फॉर्मेल्डिहाइड एच सी है जो सेम वैसे ही कराना है जैसे मेलामाइन में कराया था। देखो मैं लिख के बता देता हूं आपको कैसा दिखेगा। N H two C double bond O N H, और यहां क्या आ जाएगा सी एच टू ओ, इस तरीके से, ठीक है। और बाकी इधर वाला एच निकाल के आप दिखा सकते हो। देखो रिप्रेजेंटेशन करना है आपको ऐसा, ठीक। तो C double bond O N H C H two O H वहां जुड़ जाएगा, फॉर्मेल्डिहाइड वाला इधर जुड़ जाएगा, ठीक है। होल एन करके लिख देना बस आप, ठीक है। लेमिनेटेड सीड अनब्रेकेबल कप बनाने के काम आता है ये। क्लियर है? <clears throat> चलो बहुत बढ़िया। अगला है बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर। ध्यान से देखना जरा, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर में क्या क्या होते हैं। पहला होता है थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड और थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक। बना लूं मैं, देखना, थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड बना रहा हूं, ऐसा दिखेगा। देखो ये वन, ये टू, ये थ्री, थ्री पर ओएच और ये चौथा कार्बन हो गया ना, ये थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक एसिड हो गया। और पेंटेनोइक एसिड कैसे बनेगा, ध्यान से देखना जरा। पेंटेनोइक बनेगा, मैं यहां पर एक काम करूं, मिथाइल की जगह इथाइल लगा दूं तो ये पेंटेनोइक हो जाएगा। देखो ऐसा बनेगा, ये थ्री हाइड्रोक्सी ब्यूटेनोइक और ये थ्री हाइड्रोक्सी पेंटेनोइक, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं करना, बस एसिड बेस वाला वो, अ, एस्टेरिफिकेशन वाली रिएक्शन है। यहां से ओएच, यहां से एच, इधर से एच उड़ा दो, इधर से ओएच उड़ा दो, कैसा दिखेगा देखो, O C H C H three C H two C double bond O O C H E T C H two C double bond O, इस तरीके से। और ऐसे यूनिट क्या होती जाएंगी, रिपीट होती जाएंगी, होल एन लगा देंगे, रिपीट करते जाना बस, है ना, ऐसा। इसका नाम है PHBV, poly beta hydroxy butyrate co beta hydroxy valerate, <laughs> है ना, इसका नाम है, याद रखना। पॉली पीएचबीवी है, poly beta hydroxy butyrate co beta hydroxy valerate. तो तुम्हें कुछ नहीं, ये एस्टर वाली लिंकेज जनरेट कर देना यार। एसिड से ओएच लेते हो, एल्कोहल से एच लेते हो, भैया वाटर तो निकालोगे ही ना, है ना। क्लियर? ऐसा होता है, ठीक है, क्लियर है।
ठीक है, क्लियर है एकदम, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो ये कहानी है इसकी। अगला एक और है ग्लाइसिन। ग्लाइसिन वाला और अमीनो कैप्रोइक एसिड क्या होता है? देखो ग्लाइसिन होता है C H two C O H, ये तो आपको पता है, अमीनो एसिड में बताया था। यहां क्या आएगा एन एच टू, और अमीनो कैप्रोइक एसिड ऐसा होता है N H two C H two पांच सी ओ एच, इसको बोलते हैं अमीनो कैप्रोइक एसिड, है ना। तो यहां बनता है नायलॉन टू सिक्स, टू थ्री नहीं है, ये गलत लिखा है, नायलॉन टू नायलॉन सिक्स बोलते हैं इसको, नायलॉन टू सिक्स लिख सकते हो जिसको, ठीक है। ध्यान से देखना जरा, क्या करना है, एसिड से OH निकालना है और एन एच टू से एच निकालना है, खत्म। एसिड से OH निकालना है, एन एच टू से एच, तो कैसा दिखेगा, N H C H two C double bond O. यहां से तुमने OH निकाला तो यहां से एच निकाल दो, N H C H two पांच और सी डबल बॉन्ड ओ। अब तो कहानी समझ में आ गई होगी कैसे लिखना है। हमें दोनों यूनिट दिखानी होती है पॉलीमर में और होल एन लगाना है बस ऐसा, ठीक है। दोनों यूनिट लगा देना और होल एन लगा देना, क्लियर एकदम, बस बढ़िया है। तो ग्लाइसिन और अमीनो कैप्रोइक एसिड से बनता है नायलॉन टू सिक्स, ठीक है। देखो दो कार्बन इधर है और पांच और एक छह कार्बन इधर है, इसलिए टू सिक्स बोल रहे हैं इसको। अमाइड लिंकेज बन रही है, है ना, क्लियर। तो ऐसी कहानी है नायलॉन टू सिक्स। <laughs> अभी कुछ बोल देंगे तो बुरा लग जाएगा। <laughs> चलें आगे बढ़े, नायलॉन टू सिक्स ये होगा, स्क्रीनशॉट ले लो। ये ध्यान रखना, डीडीटी जो होता है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है, है ना। डीडीटी आपको पता है, डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन। चलें आगे बढ़े, nylon two nylon six, very good, वही है nylon two nylon six, very good, है ना, वेरी नाइस। अब हम चलते हैं वल्कनाइजेशन ऑफ रबर पे, ठीक है। पॉलीमर बस इतनी ध्यान रखने, कुछ छोटी मोटी चीजें और बची हैं वो कवर कर लेते हैं, है ना। वल्कनाइजेशन ऑफ रबर पे आइए जरा। वल्कनाइजेशन ऑफ रबर में पहले अपन ये सोच लें कि वल्कनाइजेशन होता क्यों है, ठीक है। वल्कनाइजेशन ऑफ रबर में ये सोच लेते हैं पहले कि वल्कनाइजेशन क्या होता है, ठीक है। तो वल्कनाइजेशन पहले मैं बता देता हूं क्या होता है। वल्कनाइजेशन में सल्फर लिंकिंग होती है और क्यों करते हैं उसके बारे में हम बात कर रहे हैं ना। तो वाई वल्कनाइजेशन, इसके बारे में बात कर लेते हैं। वल्कनाइजेशन ऑफ रबर में क्या होता है, सल्फर लिंकिंग बनती है, सल्फर लिंकेज हम बनाते हैं। क्या बनाते हैं, सल्फर लिंकेज। तो ये होता है वल्कनाइजेशन। कैसे करना है बताऊंगा, पहले अपन ये सोच लेते हैं कि वल्कनाइजेशन क्यों करा रहे हैं, है ना। चलो भाई आओ। नेचुरल रबर जो होता है become soft at high temperature, 335 kelvin के ऊपर सॉफ्ट होता है ये, और जब टेम्परेचर लो कर दोगे तो ब्रिटल हो जाएगा, मतलब हार्ड हो जाएगा। सॉरी।
सॉरी स्क्वायर 283 के नीचे क्या हो जाएगा ये हार्ड। भाई टेम्परेचर ज्यादा करोगे तो सॉफ्ट हो जाएगा, ये हार्ड हो जाएगा कम करने पर। सेकंड पॉइंट क्या, नेचुरल रबर के बारे में बात हो रही है। Those high water absorption capacity, तो जो नेचुरल रबर होता है वो वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी उसकी बहुत ज्यादा होती है, ध्यान रखना है ना। It is soluble in non polar solvent and is non resistant to attack by oxidising agent, मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से अटैक हो जाता है किसका, नेचुरल रबर में, ठीक है। तो ये नेचुरल रबर की कुछ कमियाँ हैं, इन्हीं कमियों को सुधारना है। To improve upon these properties vulcanisation is carried out. तो वल्कनाइजेशन क्यों करते हैं, जो नेचुरल रबर है वो अलग-अलग टेम्परेचर पर सॉफ्ट और हार्ड हो सकता है, ज्यादा टेम्परेचर पर सॉफ्ट होता है, कम टेम्परेचर पर हार्ड होता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से अटैक कर लेता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से वो रिएक्ट कर लेता है, ऐसा बोल दो आप, है ना, और वाटर एब्जॉर्प्शन कर लेता है, ठीक है, ठीक। अब ये सारी चीजें सुधारनी है, उसके लिए वल्कनाइजेशन करते हैं, ठीक। फटाफट से स्क्रीनशॉट लो फिर मैं बताता हूँ। ये सारी चीजें सुधारने के लिए हम वल्कनाइजेशन करते हैं, सारी चीजें सुधारने के लिए हम वल्कनाइजेशन करते हैं, ठीक। चलो भाई अब आ जाओ जरा वल्कनाइजेशन में क्या होता है, ठीक। आइए पढ़िए जरा मेरे साथ क्या कह रहे हैं। This process consist of heating a mixture of raw rubber, raw rubber मतलब नेचुरल रबर है ना, उसको किसके साथ, सल्फर के साथ, and an appropriate additive at a temperature range between 373 से 415 केल्विन के बीच में नेचुरल रबर को लो, उसमें सल्फर मिला दो, तो क्रॉस लिंकिंग बन जाती है। कैसे बनती है वो देखना। On vulcanisation sulphur forms cross links at the reactive site of double bond and thus the rubber gets stiffened. मतलब अब जो पहले तुम्हारी क्वालिटी पुअर थी, अब वो क्वालिटी भी इसकी सुधर जाएगी। टायर के मैन्युफैक्चर में 5% सल्फर को लेते हैं और क्रॉस लिंकिंग एजेंट को लेते हैं, ठीक है। कैसे, ध्यान से देखना जरा। जैसे मेरे पास ये नेचुरल रबर थी, ठीक है, ये थी अपनी नेचुरल रबर, ठीक है, सी एच टू, यहां थोड़ा आगे बना देते, C H two C C H three double bond C H C H two whole N, यही थी आपकी नेचुरल रबर, ठीक है। तो ऐसा और भी यूनिट लिख लो, एक यूनिट में ऐसे लिख देता हूँ, ऐसी मैंने बहुत सारी यूनिट लिख ली है ना। तो अब यहाँ क्या होता है, अब आप पता क्या करो, सल्फर लिंकिंग बनानी तो reactive site of double bond, यही है दोनों कार्बन है ना। तो आप क्या करो, ये बॉन्ड तोड़ो, ये बॉन्ड तोड़ो, यहाँ सल्फर की लिंकिंग जोड़ दो, ऐसा इस तरीके से, है ना। तो मैंने क्या किया, ये बॉन्ड तोड़ दिया और ये तोड़ दिया, दोनों नहीं तोड़े, एक ही तोड़ा, <laughs> दूसरा बना देता हूँ ऐसा, इस तरीके से।
ऐसी लिंकिंग और भी आगे बढ़ सकती है ना, इस टाइप की लिंकिंग बनती है, ठीक है। तो सल्फर की, अ, जो, नो, सॉरी, नेचुरल रबर की प्रॉपर्टीज को इंप्रूव करने के लिए सल्फर को हम डालते हैं ताकि क्रॉस लिंकिंग बन जाए यहां पर, है ना, जिससे प्रॉपर्टी सुधर जाएंगी। अब क्या-क्या चीजें सुधर गई अगले पेज पे लिखा है, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, ठीक है। तो रबर की प्रॉपर्टी को इंप्रूव करने के लिए वल्कनाइजेशन करते हैं। क्या-क्या चीजें सुधर गई देखो। अब ये हो गया resistant against oxidising agent. Natural rubber पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का अटैक हो जाता है तो वो नॉन रेजिस्टेंट होता है, मतलब वो रिएक्शन कर लेता है, यहां पर अब नहीं होगा, है ना। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी डिक्रीज हो जाती है क्रॉस लिंकिंग की वजह से, है ना। स्टेबिलिटी बढ़ गई इसकी, हार्डनेस इंक्रीज हो गई, सॉफ्टनेस डिक्रीज हो गई, ऐसा होता है। तो ये प्रॉपर्टीज इंप्रूव हो जाती है किससे, वल्कनाइजेशन से, ठीक है, क्लियर है। तो ये कुछ प्रॉपर्टी इंप्रूव हो गई। सिंपल सी बात है, नेचुरल रबर की कमियों को सुधारने के लिए वल्कनाइजेशन करते हैं। कैसे करते हैं, नेचुरल रबर में सल्फर डाल देते हैं एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर, है ना, क्लियर, ठीक है, क्लियर है एकदम। आगे बढ़े, चलो भाई बहुत बढ़िया। चलो दो चीजें और पढ़ लेते हैं, ये मैंने बताया था लास्ट में बताऊंगा। लो डेंसिटी पॉलीथीन एलडीपी कैसे बनता है, ये ध्यान से सुनना। Formed by polymerisation of ethene. Ethene का पॉलीमराइजेशन कराते हो तो आपका बनता तो है ही। देखो आप इथीन के एन यूनिट से पॉलीथीन बना दोगे, ये तो कंफर्म है। अब ये लो डेंसिटी होगी या हाई डेंसिटी, उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो लो डेंसिटी कैसे बनती है, इन प्रेजेंस ऑफ डाइऑक्सीजन और peroxide initiator at high pressure. Peroxide initiator जैसे बेंजोइल पेरोक्साइड, ऑक्सीजन भी पेरोक्साइड इनिशिएटर ही होता है। क्यों, ओ डबल बॉन्डों को ब्रेक कर दोगे, ओ रेडिकल ओ रेडिकल बन जाएगा, वो भी वैसे ही करेगा। हाई टेम्परेचर इतना होता है 1000 से 2000, और टेम्परेचर जो है वो 350 से 570 केल्विन के बीच में होता है, ठीक है। तो एलडीपी बनती है। फ्री रेडिकल फॉर्मेशन, क्योंकि यहां पर क्या हो रहा है आपका पेरोक्साइड है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म करेगा। पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, केमिकली इनर्ट होता है, टफ होता है, लेकिन फ्लेक्सिबल होता है, है ना, ठीक है। यूजेस देख लो, मैन्युफैक्चर ऑफ टॉयज होता है, फ्लेक्सिबल पाइप हो गए, स्क्वीज बॉटल्स हो गए, इंसुलेटर वगैरह हो गए, इसके लिए करते हैं एलडीपी, है ना। स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। हाई प्रेशर यहां अप्लाई करते हैं। ऐसा ही एक होता है एचडीपी। देखो अगर मैं हाई डेंसिटी पॉलीथीन की बात करूं जिसको एचडीपी बोलते हैं, इसमें कैटलिस्ट यूज करते हैं जिगलर नट्टा, है ना। Formed by polymerisation of ethene in presence of Ziegler Natta. Ziegler Natta क्या होता है, tri ethyl aluminium plus titanium tetrachloride, TiCl4 और tri ethyl aluminium. At low pressure 6 से 7 एटीएम, टेम्परेचर 333 से 343, केमिकली इनर्ट होता है, टफ होता है एंड हार्ड होता है ये, है ना। मैन्युफैक्चर ऑफ बकेट्स, डस्टबिन हो गई, बॉटल, पाइप, ये सब में ले लीजिए स्क्रीनशॉट। ये कैटलिस्ट ध्यान रखना, डायरेक्ट पूछा जा सकता है, है ना। जिगला नट्टा होता है इसमें, ठीक है, क्लियर। लीजिए स्क्रीनशॉट, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, खत्म कहानी। आपको सवाल करेंगे, मैं आपको कुछ जेईई मेन के भी करवा दूँगा, NEET के भी करवा दूँगा सारे, है ना, ठीक है। चलो भाई, monomers are converted to polymers कैसे बनता है? Monomers are converted to polymers, hydrolysis of monomer, सिर्फ हाइड्रोलिसिस से नहीं बनता, पॉलीमराइजेशन भी कराना है ना। कंडेंसेशन रिएक्शन बिटवीन मोनोमर, बिल्कुल सही है, बदलापुर आंसर हो गया ना, सीधा सा दिख तो रहा है, मोनोमर के कंडेंसेशन से बनेगा, प्रोटोनेशन से थोड़ी बनेगा। सवाल कर लो फटाफट फटाफट, है ना। बदलापुर आंसर है, ठीक है, क्लियर एकदम, बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखो, nylon threads are made of, बताओ जरा नायलॉन क्या होता है? नायलॉन, नायलॉन कोई भी नायलॉन सोच लो, नायलॉन सिक्स सोच लो, नायलॉन डबल सिक्स सोच लो, अमाइड लिंकेज होती है ना, है ना, तो पॉलीअमाइड पॉलीमर है। आगरा आएगा, पॉलीअमाइड पॉलीमर है, आगरा आएगा, क्लियर है एकदम। अरे नायलॉन में अमाइड लिंकेज होती है भैया, क्लियर। चलें आगे बढ़े, क्लियर है, अरे वाह बहुत सही। अगला देखो, which of the following is polyamide. अरे भाई साहब पॉलीअमाइड कौन सा है? नायलॉन होते हैं पॉलीअमाइड। टेफ्लॉन तो एडिशन पॉलीमर है, है ना। टेरिलीन तुम्हारा एस्टर है, पॉलिस्टर। बेकेलाइट तुम्हारा क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर है, थर्मोसेटिंग वाला, है ना। आगरा आंसर आएगा, अरे वाह क्या बात है, बहुत बढ़िया। अगला सवाल देखो, which of the following is fully fluorinated polymer. Fully fluorinated कौन सा है? अरे भैया टेफ्लॉन है, तभी बनते हैं इसके नॉन स्टिक। अरे टेफ्लॉन ये होता है भैया, कैसी बातें करते हो, ऐसा आएगा ना, ठीक है। नियोप्रीन क्या था तुम्हारा? क्लोरोप्रीन का पॉलीमर, है ना। पीवीसी क्या था? पॉलीविनाइल क्लोराइड। विनाइल क्लोराइड का पॉलीमर। ब्यूना एस क्या था? वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टाइरीन का पॉलीमर, को पॉलीमर, है ना। आगरा आंसर आएगा, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, Bakelite is obtained from phenol by reacting with, बताओ फिनॉल की रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड से होती है अंकल, एच सी एच ओ, चिन्ह नहीं आएगा। अरे पहले लीनियर नोवोलैक बनता है, क्रॉस लिंक करा दो बैकेलाइट बनता है, बहुत सही। अगला, अमंग सेल्यूलोज पॉलीविनाइल क्लोराइड, है ना, यहां ब्रैकेट नहीं है, cellulose polyvinyl chloride, nylon natural rubber, the polymer in which the intermolecular force is weakest. अब मुझे एक बात बताओ, वीकेस्ट फोर्स किसमें होते हैं? इलास्टोमर में। इलास्टोमर क्या होता है? रबर्स, ठीक है, चेक कर लो जरा, डी आंसर आ जाएगा, ठीक है, डी आंसर आ जाएगा। इधर से ब्रैकेट हटा दो, है ना, पॉलीविनाइल क्लोराइड, क्लियर है ना।
क्लियर, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। अगला, which of the following is a natural polymer? Natural बताओ जरा, नेचुरल पॉलीमर क्या है? सिस वन फोर पॉलीआइसोप्रीन। अरे भाई यही तो था नेचुरल रबर तुम्हारा, नेचुरल रबर बोलते हैं इसको, नेचुरल रबर। आगरा आएगा, ठीक है, नाम ही उसका नेचुरल रबर है ना। अगला, the polymer that is used as a substitute for wool in making commercial fibre. देखो, substitute for wool in making commercial fibre, polyacrylonitrile, PAN लिखा हुआ है आपकी यूजेस में, देख सकते हो आप, है ना, पेन, ठीक है, पॉलीअक्राइलोनाइट्राइल यूज होता है बेटा। डायरेक्ट सवाल आते हैं, सीधा एनसीईआरटी बेस्ड आता है पॉलीमर, चाहे तुम्हारा जेईई मेन हो चाहे तुम्हारा NEET हो, है ना। जितना पढ़ाया है पूरा एनसीईआरटी बेस्ड ही पढ़ाया मैंने, है ना। क्लियर, चलो बहुत बढ़िया। अगला, रिगार्डिंग क्रॉस लिंक्ड और नेटवर्क पॉलीमर, है ना, which of the following statement is incorrect? क्या कह रहे हैं, इनकरेक्ट पूछ रहे हैं, ठीक है। They contain covalent bond between various linear polymer chain, बिल्कुल सही है, ठीक है, लीनियर पॉलीमर चेन में कोवेलेंट बॉन्ड होता है। They are formed by bi and tri functional monomer, बिल्कुल सही बात है भाई, आप वाटर अमोनिया एचसीएल वगैरह निकालते हो ना। एग्जाम्पल्स आर बेकेलाइट मेलामाइन, बिल्कुल सही है, bakelite melamine urea formaldehyde resin, ये सब होते हैं। तो लास्ट ही बचा है गलत। They contain strong covalent bond in their polymer chain, मतलब पॉलीमर चेन का ना ऊपर नीचे वाला, ठीक है, क्लियर। ढोलकपुर आंसर आएगा, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। अगला सवाल, which one of the following structure represent nylon six six polymer, nylon double six. तो बस आप ये चेक कर लो कि एडिपिक एसिड मिल जाए, एडिपिक एसिड जैसा कुछ दिखे और हेक्सामिथिलीन डायमीन जैसा कुछ दिखे, है ना, एडिपिक एसिड जैसा और हेक्सामिथिलीन डायमीन जैसा, चेक कर लो जरा कौन सा दिख रहा है। यहां पर मुझे एडिपिक एसिड जैसा कुछ दिख ही नहीं रहा, यहां अमीन दिख रहे हैं, यहां भी क्लोरीन कहां से आ गया इसमें, तो ढोलकपुरी आंसर हो जाएगा, ठीक है, clear, very nice. Natural rubber है, बताओ नेचुरल रबर में क्या होते हैं, सारे सिस कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, 2016 में आया था। सारे ट्रांस होंगे तो गुट्टा पर्चा, सारे ट्रांस होंगे तो गुट्टा पर्चा, सारे सिस होंगे तो नेचुरल रबर बेटा, ठीक है। अगला, caprolactam is use for the manufacture of nylon 6, caprolactam से नायलॉन 6 और हेक्सामिथिलीन डायमीन और एडिपिक एसिड से नायलॉन डबल सिक्स, ठीक है, कैप्रोलैक्टम से नायलॉन 6। अगला सवाल, which of the following organic compound polymerizes to form a polyester Dacron? बताओ डेक्रॉन किससे बनता है? पॉलिस्टर टेरिथैलिक एसिड से बनता है और इथिलीन ग्लाइकोल से। चेन्नई आंसर है। डेक्रॉन किससे बनता है? टेरिथैलिक एसिड और इथिलीन ग्लाइकोल से बनता है, ठीक है, क्लियर।
वेरी नाइस। अगला, nylon is an example of nylon. अरे भाई पॉलीअमाइड, नायलॉन में पॉलीअमाइड होता है ना, C double bond N H linkage होती है। Very nice. अगला बताओ, which the following monomer of neoprene? बताओ, which the monomer of neoprene? अच्छा नियोप्रीन क्या होता है? सिंथेटिक रबर। क्लोरोप्रीन उसका मोनोमर होता है। क्लोरोप्रीन कहां है? ये है, आगरा आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है? क्लोरोप्रीन बनता कैसे? उसकी एक बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन थी हाइड्रोकार्बन में, याद आ गई तो मैं बता देता हूं। इसकी रिएक्शन एचसीएल से करा दो तो क्लोरोप्रीन बन जाता है। इसकी रिएक्शन एचसीएल से करा दो तो क्लोरोप्रीन बनता है, ध्यान रखना। यूजुअली डबल बॉन्ड पे रिएक्शन होती है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, लेकिन यहां ट्रिपल पे होती है, ध्यान रखना। क्यों? डबल बॉन्ड कॉन्जुगेटेड आ रहा है। ठीक है, अगला, which one of the following is not a condensation polymer? देखो मेलामाइन में कंडेंसेशन होता है, ये पक्का है, ग्लिप्टल में होता है, डेक्रॉन में भी होता है, नियोप्रीन में नहीं। नियोप्रीन तो एडिशन है ना भाई, नियोप्रीन क्लोरोप्रीन का एडिशन हो रहा है ना, वहां कुछ निकल थोड़ी रहा है, कंडेंसेशन थोड़ी हो रहा है, एडिशन ही तो हो रहा है। ठीक है, ठीक है, एडिशन ही तो हो रहा है। ठीक है, ऐसा होता है। तो नियोप्रीन एडिशन है, बाकी सारे कंडेंसेशन है। देखो कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल निकलना कंडेंसेशन है, ऐड होना एडिशन है, सिंपल सी बात है। अगला सवाल, which of the following statement is false? False बताना है। Artificial silk is derivate, uh, sorry derived from cellulose. Nylon double six is an example of elastomer. अच्छा आर्टिफिशियल सिल्क जो होता है ना, रेयॉन लिखा था तुमने, रेयॉन सेल्यूलोज एसीटेट याद करो, है ना, वो होता है। और nylon double six is an example of elastomer, ये गलत है। क्यों? Nylon double six is example of fibre, elastomer नहीं फाइबर, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है यहां पर, है ना। इलास्टोमर तो वीक वैन डर वाल्स फोर्सेस होते हैं इसमें। बस आंसर आ गया incorrect. The repeated unit चलो आइसोप्रीन ये सही है, both starch and cellular polymer glucose बिल्कुल सही है। ये अल्फा का होता है, ये बीटा का होता है, है ना। ये अल्फा डी ग्लूकोज का, ये बीटा डी ग्लूकोज का होता है। ठीक है, ये सही है, ये सही, बी आंसर गलत है, है ना। क्लियर। अगला सवाल, मोनोमर ऑफ दिस। अब मुझे एक बात बताओ, आपने यहां पर ऐसा कोई रैंडम बता दिया उनने, आपने यहां पर ऐसे छोड़ दिया बॉन्ड, है ना, ऐसे छोड़ दिया, इसका मतलब क्या है? मोनोमर ऑफ दिस मतलब ये होल एन होगा, है ना। तो अब इसका मोनोमर कैसा होगा, वापस आना है तो आप जहां पर बॉन्ड छोड़े हैं वहां पर डबल बॉन्ड लगा दो, उल्टा चल लो, जहां बॉन्ड छोड़ा ना ऐसा वहां डबल बॉन्ड लगा दो, क्या आ जाएगा answer? IUPAC name one two three, two methyl propene, Agra answer आ जाएगा। स्टायरीन प्रोपिलीन तो होगा नहीं, इथीन भी नहीं होगा। हाँ? क्लियर है एकदम?
ठीक है, आगरा आएगा, वेरी नाइस। अगला सवाल, C F two, C F two is monomer of किसका? टेफ्लॉन का, टेट्राफ्लोरोइथिलीन है ना, ठीक है, टेफ्लॉन का है ना। टेफ्लॉन को पॉली टेट्राफ्लोरोइथीन बोल सकते हो और इसको टेट्राफ्लोरोइथीन बोल सकते हो, ठीक है, टीएफई। अगला, natural rubber is a polymer of, natural rubber, natural rubber isoprene का, आइसोप्रीन क्या होता है ऐसा? आइसोप्रीन का पॉलीमर है बेटा नेचुरल रबर, आइसोप्रीन का, है ना। क्लोरोप्रीन का होता है सिंथेटिक रबर, नियोप्रीन, है ना, ये होता है आइसोप्रीन का नेचुरल रबर। गुट्टा पर्चा इसका ट्रांस हो जाएगा, ये सिस होता है। अगला बता दो जरा, Terylene is condensation polymer of ethylene glycol and terephthalic acid, Dholakpur आ जाएगा। थैलिक एसिड के साथ होता है ग्लिप्टल, है ना। टेरिलीन को डेक्रॉन भी बोलते हैं, डेक्रॉन या टेरिलीन होता है टेरिथैलिक एसिड का, है ना। क्लियर एकदम, ठीक है। तो ये कहानी हो गई इसकी। अगला, which one of the following is used to make non stick cookware, बताओ जरा नॉन स्टिक यूटेंसिल्स किसके बनते हैं, बताओ। पॉलीटेट्राफ्लोरोइथिलीन, ये आ गया ना आपका, टेफ्लॉन बोलते हैं यार इसको, टेफ्लॉन बोलते हैं। C F two single bond C F two ऐसा ऐसा होल एन, इस तरीके से टेफ्लॉन नाम है। क्लियर, बदलापुर आ जाएगा। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। The Bakelite is prepared by reaction between, बताओ बैकेलाइट किससे बनता है? फिनॉल और फॉर्मेल्डिहाइड से बनता है। फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड का लीनियर नोवोलेक होता है, क्रॉस लिंक करा दो बैकेलाइट बन जाएगा, है ना। क्लियर, धन्यवाद बहुत बहुत, ठीक है। बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर क्या होता है बताओ? Biodegradable nylon two nylon six, nylon two six किससे बनता है? Glycine plus amino, amino caproic acid बनाया था ये अपन ने, है ना। वेरी नाइस, चेन्नई आंसर आ जाएगा। अगला, द बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर इज, पहला चेक, अच्छा ये डबल बॉन्ड ऊपर चला गया, इसको थोड़ा नीचे कर लो, यहां डबल बॉन्ड आएगा ये। चलो बताओ जरा, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर इज विनाइल साइनाइड और वन थ्री ब्यूटाडाइन, ये तो आपका ब्यूना एन दे देगा, है ना। ये ग्लाइसिन और अमीनो कैप्रोइक एसिड, बस यही तो आ गया बायोडिग्रेडेबल में। अरे पीएचबीवी और ये वाला, है ना, ये क्या बनाएगा? टेरिथैलिक एसिड और ये डेक्रॉन, है ना। ये क्या बनाएगा? ब्यूना एस, है ना, ये ब्यूना एस बना देगा।
वन थ्री ब्यूटाडाइन और स्टारिन, ये ब्यूना एन बना देगा, ये तुम्हारा बना देगा डेक्रॉन या टेरिलीन, ठीक है, ऐसा होता है। क्लियर है? बदलापुर आंसर आ जाएगा। ठीक, आप लोगों को जाते जाते एक बात कहना चाहते हैं, थैंक यू सो मच, आप यहां पर आए और आपने हमसे पॉलीमर चैप्टर पढ़ा, जितना पढ़ाया बस उतना ही पढ़ना है, ठीक है। एक सवाल आएगा बना देना। नमस्कार, ठीक है, सॉरी सॉरी स्क्वायर, क्लियर है एकदम? धन्यवाद सभी लोगों को। क्या नाम भूत की स्टोरी, कौन सा भूत भाई? <laughs> एक बार सुनाई थी तुम सो तो पाई नहीं थे, <laughs> फिर सुनना चाहते हो? अरे आज दिन अच्छा है भाई, सैटरडे है, कल संडे है, फ्रेंडशिप डे है भाई, सभी लोगों को फ्रेंडशिप डे की बहुत बहुत शुभकामनाएं। शायरी सुनाएंगे ना अच्छी वाली, कौन सी सुनोगे? शायरी सुनोगे, जोक सुनोगे? अरे कह रहा मोटिवेशनल, मोटिवेशनल सुनोगे, प्यार वाली सुनोगे? जल्दी फटाफट बताओ। जोक सुनोगे? <laughs> आजकल का दौर है उसी पर ही है ये। <laughs> एक घंटे मोबाइल को ना छुओ तो मोबाइल में से आवाज आती है, मालिक जिंदा हो या चल बसे। <laughs> एक और सुनो, सिंगल होने का दुख नहीं है, बस गम इस बात का है कि साला कोई यकीन नहीं करता है। <laughs> आजकल व्हाट्सएप पे बहुत सारे सुविचार भी तो आते हैं, चाहे कितने भी सुविचार भेजो पर मनुष्य फोन की लो बैटरी के सिवाय कोई भी बात सीरियसली नहीं लेता है। <laughs> एक सुनना जरा, लॉकडाउन खत्म होने के बाद स्कूल मीटिंग कैसे हो रही है? लॉकडाउन खत्म होने के बाद स्कूल की मीटिंग कैसे हो रही है? पापा बोलते हैं बच्चे के, मैम मैं बच्चे का पिता हूं। <laughs> टी-, टीचर बोलती है, जी जानती हूं, कई बार आपको ऑनलाइन क्लास में पीछे झाड़ू लगाते हुए देखा है। <laughs> ऐसा होता ही है। <laughs> भाई साहब आजकल की जनरेशन की कॉन्टैक्ट लिस्ट देखकर डर लगता है, मम्मी न्यू टू, पापा टू, <laughs> मौसी थ्री। <laughs> यह क्या है भाई? <laughs> ठीक है। <laughs> और सुनो, और सुनोगे? स्कूल टाइम पर जो पेट दर्द होता है ना, उसका इलाज दुनिया के किसी डॉक्टर के पास नहीं होता। <laughs> आज मेरी मम्मी ने मुझे डिजिटल सजा दी, बताओ क्या? <laughs> आज मेरी मम्मी ने मुझे डिजिटल सजा दी, बताओ क्या? <laughs> चार्जर उठा के ले गई। <laughs> एक जरा पति पत्नी वाला भी हो ही जाए। वकील साहब कहते हैं आपके पति कैसे मरे? <laughs> महिला कहती जहर खाकर। वकील साहब कहते हैं फिर इनके शरीर पर चोट के निशान कैसे आए? महिला कहती खाने से मना कर रहे थे। <laughs> अरे यार। <laughs> ठीक है, चलो भाई इतना काफी है भाई, है ना? <laughs> पढ़ाई करो अब, ठीक है। मिलते हैं बेटा नेक्स्ट लेक्चर में, पढ़ाई करते रहें जब तक आप लोग, है ना। जो पढ़ाया है पॉलीमर में सारे अच्छे तरीके से मोनोमर पॉलीमर याद रखें, और जो क्वेश्चन कराएँ उसको एक बार फिर देख लें, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर, तब तक के लिए ओके बाय।